नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम AshutoshAnand है। वर्तमान समय में मैं आप सब लोग को एक गणित के शिक्षक के रूप में मिल रहा हूं। ऐसे तो मैं मजाक मजाक में ये बात बोलता हूं कि कभी मैं देश का प्रधानमंत्री भी बनूंगा। मतलब ये कोई एमिशन नहीं, एक मिशन पर काम करनी है। मैं कई बार ये बोल देता हूं कि मैं देश का प्रधानमंत्री बनूंगा, इसका मतलब कई लोग ये सोच लेते हैं रियल में प्रधानमंत्री बनेगा क्या? ऐसी बात नहीं। आज के जो हमारे देश की सुर्खियां हैं ये प्रधानमंत्री पर केंद्रित है। तो इससे मैं ये आप सबको बताना चाह रहा हूं कि मैं अपने देश के लिए, विकास के लिए कुछ ऐसा काम करना चाहता हूं जो उस लेवल की बात हो। तो ये प्रधानमंत्री ही नहीं, प्रधानमंत्री के अतिरिक्त कोई आम व्यक्ति के रूप में भी कर सकता है। मतलब एक मानक सेट कर रहा हूं कि आप इमेजिन करें कि उस लेवल की बात किया जा रहा है। मतलब मैं कभी देश का भी सेवा अगर करते हुए मिलूंगा तो उस लेवल वाली सेवा जो एक प्रधानमंत्री के रूप में भी व्यक्ति कर सकता है या एक आम इंसान के रूप में भी कर सकता है। इसका मतलब ये नहीं कि अपनी उपेक्षा कोई पद की बना लीजिए। चलिए ये हम लोग थोड़ा सा अतिरिक्त बात कर लिए। तो अभी मैं वर्तमान समय में जो इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूं, एक खास करके integration की इंफॉर्मेशन, या आप गणित में कैसे बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको सीखना होता है। तो क्या सीखना होता है? कैलकुलस। क्योंकि बिना कैलकुलस के क्लास ट्वेल्थ का मैथ को मैथ आप नहीं बना सकते, क्योंकि कैलकुलस के बिना मैथ अधूरा है। लेकिन आप सब लोग जानते होंगे कैलकुलस को कैलकुलस जैसा बोल्डनेस कौन ऐसा टॉपिक है जिससे मिलता है, उसका नाम integration है, जिसे हिंदी में समाकलन बोलते हैं। और यहां से आप सब लोग को एक ठीक ठाक लेवल से चीजों को पढ़नी होगी, जिसमें इंडिफिनिट इंटीग्रल जिसे अनिश्चित समाकलन बोलते हैं, फिर डिफिनिट इंटीग्रल जिसे निश्चित समाकलन बोलते हैं, उसके बाद प्रॉपर्टीज ऑफ डिफिनिट इंटीग्रल मतलब निश्चित समाकलन के गुणधर्म पढ़ने होंगे। उसके बाद आप सभी limit as a sum rule पढ़ेंगे। पुनः आप सब लोग डिफरेंशियल इक्वेशन एरिया इन सभी टॉपिक को पढ़ते हुए कैलकुलस को समाप्त करें। बहुत मजा आने वाला है। मैं तो अक्सर विद्यार्थियों को ये बोलता हूं कि सुबह का भुलाया शाम को आया उसे भुलाया नहीं कहते। जब जागो तब सवेरा, यहां से अभी से शुरुआत करो, मैं आपके साथ हूं, आप बेहतर करोगे।
जो तरह तरह के दिमाग में विविधता भरे हुए रहते हैं कि integration नहीं सीखा जा सकता है, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि कभी भी कहीं से चलकर integration को सीखा जा सकता है और बेहतरीन तरीके से सीखा जा सकता है। आप चलो तो मेरे साथ शुरुआत करो, आपसे बेहतर integration दूसरा कोई नहीं सीखेगा। ये हम पर भरोसा करो, ये हमारी कलम की ताकत है कि जो मेरे साथ कलम में के कदम में कदम मिलाकर अगर चल दिया, और ज्यादा दिन नहीं, पांच क्लास यदि आप चल दिए तो आपके अंदर एक वैसा हार्मोन उत्पन्न हो जाएगा कि आप सीखने पर मजबूर हो जाएंगे। बस पहला पांच क्लास ध्यान देना है, पहले आप क्या पढ़े हो क्या नहीं पढ़े हो वो सबसे कोई लेना देना नहीं, किस टीचर से पढ़े हो, क्या जानकारी है, क्या नॉलेज है, डिफरेंशिएशन पढ़े हो नहीं पढ़े हो, वो सबसे कोई लेना देना नहीं। आप केवल यहां से शुरुआत करो, मैं सिखाऊंगा आपको, बेहतर तरीके से सीखोगे। छोड़ो बाकी पहले की बकवास वाली बात, यहां से आप चलना सीखो। आज से, अभी से, यहीं से शुरुआत करते हैं। एकदम ठान लो नई कॉपी और एकदम किताब को लेकर हमारे साथ बैठो, एकदम पूरा कंसेप्ट, उस पर आधारित एग्जाम्पल, सभी कंसेप्ट को एकदम थ्योरी को एक्सप्लेन करके मैं बताऊंगा और आप बुक से ए टू जेड प्रश्न को हल करेंगे, सभी प्रश्न हल होगा। आप ही बोलेंगे गर्दा मच गया गुरुजी। चलो तो अब ये जो इंफॉर्मेशन है integration five days free class on M Vidya app, मतलब कोई भी नए विद्यार्थी पांच दिन के लिए M-Vidya app पर जुड़ सकते। मतलब आप यहां एडमिशन लिए हो नहीं लिए हो, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि कई ऐसे विद्यार्थी हैं जो हमारे पास एडमिशन नहीं लिए। मैं पूरे बिहार के, पूरे देश के सभी बच्चा को तो एडमिशन लेकर नहीं पढ़ा रहा हूं, लेकिन मेरा एक इच्छा है कि कोई व्यक्ति कहीं पढ़े, कहीं कोई विद्यार्थी पढ़ रहा हो, लेकिन कम से कम कुछ चीजें उसे सीखने में दिक्कत होती है शुरुआत में, यदि मैं उसका सहयोग वहां पर कर पाऊं तो मैं उसमें सहयोग करने की कोशिश करता हूं। यही मेरा उद्देश्य है और हमें विश्वास है कि आप कहीं पर किसी टीचर से पढ़ोगे, केवल और केवल मेरा पांच क्लास आप कर लोगे तो थोड़ी थोड़ी जो छोटी छोटी जो दिक्कत होती है, जो समझने में विद्यार्थी को परेशानी होती है, सब चीज ठीक कर देंगे। आपको जो आगे डर लगने वाला है या आप मैदान छोड़कर भागने वाले हैं, आपको गणित में इंटरेस्ट उत्पन्न हो जाएगा, integration में इंटरेस्ट उत्पन्न हो जाएगा। बस पांच क्लास में आपको इंटरेस्ट उत्पन्न कर देंगे। फिर आप जहां पढ़ रहे हैं, जिस प्रकार पढ़ रहे हैं, पढ़िए ना साहब। तो ये कहां चलेगा? M-Vidya app पर एकदम फ्री डेमो के रूप में चलेगा, ठीक है। इक्यानवे पैंतीस पचासी बीस इक्यावन इतना पर व्हाट्सएप कर लीजिएगा अगर कोई समस्या हो तो।
M-Vidya app है, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। देखिए यहाँ नोट पॉइंट, वर्ग प्रारंभ कब से हो रहा है? तेरह मई से हो रहा है, तो ये तेरह मई नोट कर लीजिए, M-Vidya app पर होगा, ये बात ध्यान दीजिए। अब इसके बाद क्या है, M-Vidya app पर क्या मिलेगा? तो सबसे पहली बात, हिंदी एवं इंग्लिश इंग्लिश दोनों माध्यम में आपकी क्लास होती है। एक ही बार में मैं हिंदी मीडियम में भी पढ़ाता हूँ, इंग्लिश मीडियम में, जिससे आप हिंदी मीडियम वाले विद्यार्थी कुछ इंग्लिश वाली बात सीख सकते हैं, इंग्लिश वाले लोग भी हिंदी में कुछ चीजें जान पाए, जैसे कंटेंट उस लेवल का हो कि जो मजेदार हो। मतलब मैं दोनों माध्यम में चल रहा हूं। सबसे पहला पॉइंट यहां पर है कि आशुतोष सर के द्वारा कंसेप्ट और एग्जाम्पल मिलेगा, मतलब जो कंसेप्ट सिखाएंगे उस पर आधारित तुरंत एग्जाम्पल बताएंगे। आप समझ रहे हैं, गणित कहीं भी किसी प्रकार पढ़े सब टीचर बेहतर पढ़ाते हैं। आशुतोष सर बहुत ज्यादा गणित नहीं जानते, एक ही चीज बाकी लोगों से अलग है आशुतोष सर के पास, जो समझाने का तरीका, इस पर मेरा घमंड है साहब। वो जो समझाने का तरीका है ना, कोई आपका दोस्त हो और ये बोल दे कि आशुतोष सर से पढ़े हैं, समझाने नहीं आया है, क्योंकि हमें मालूम है कि हमसे पढ़ने वाले विद्यार्थी की क्या समस्या है। मैं वैसे कमजोर विद्यार्थी भी रहा हूं, कमजोर से कमजोर विद्यार्थी को भी पढ़ाया हूं, और हर प्रकार के विविधता भरे विद्यार्थियों की ऑफलाइन से लेकर ऑनलाइन में हर प्रकार की क्लास लिया हूं, और अनेकों हजारों हजारों विद्यार्थियों को मैं हर साल पढ़ाया हूं। तो इससे हमें मालूम है कि विद्यार्थियों के अंदर कौन सी कमी होती है, कहां पर कौन सा क्वेश्चन, कौन सा एग्जाम्पल और कौन सा थ्योरी देने की आवश्यकता है। फिर उसके बाद बुक का सॉल्यूशन, तो बुक का सॉल्यूशन केसी सिन्हा सर का बुक का ए टू जेड क्वेश्चन आपको बनाने होंगे। आप ये सोच लीजिएगा कि ऑनलाइन क्लास से बच जाएंगे, यहाँ कोई बचता नहीं साहब। आप एडमिशन लेने से पहले आपको लगेगा कि मैं बच गया हूँ, लेकिन जो बच्चे यदि यहाँ एडमिशन लेते हैं उनको लगता है अब बाबू पढ़ना पड़ेगा, नहीं तो आशुतोष सर की चाबी लगेगी, और लगता है साहब, समझ गए ना। इसलिए यहाँ पर आने के बाद कोई बचता नहीं है, उसको पढ़ना मजबूरी हो जाती है, और ये आपकी भी मजबूरी होगी। ये लोग ऑनलाइन में सोचता होगा कि ऑनलाइन में ऐसा कुछ होता है क्या, टीचर से कोई डरता है क्या? जहां AshutoshAnand हो ना, जूता सुंघा सुंघा के मारने वाला टीचर हो, तो ऑनलाइन में भी दर्द देता है। आने के बाद पता चलता है कि ऑनलाइन में भी क्या होता है, बहुत कुछ होता है। उसके बाद क्लास जो हम बोर्ड पर लिखते हैं, ये सब चीज पढ़ाया हुआ आपको पीडीएफ के रूप में मिलेगा, ए टू जेड चीज, ठीक है। उसके बाद ऑब्जेक्टिव, शॉर्ट और लॉन्ग। तो देखिए अभी ऑब्जेक्टिव एग्जाम्पल के साथ चलते हैं, बुक सॉल्यूशन करते हैं, उसमें शॉर्ट और लॉन्ग सब क्वेश्चन होता है। लेकिन इसके अतिरिक्त जैसे क्वेश्चन बैंक है, तो क्वेश्चन बैंक का जितना ऑब्जेक्टिव होगा मैं अलग से बताऊंगा। यहाँ शॉर्ट क्वेश्चन कैसे होगा इसको हम अलग से बताएंगे, लॉन्ग क्वेश्चन कैसे होगा ये अलग से बताएंगे।
अभी मैं क्वेश्चन बैंक नहीं करा रहा हूं क्योंकि क्वेश्चन बैंक तुरंत हो जाएगा, तो ये रिवीजन के साथ कराएंगे, समझ गए। अभी टेस्ट भी मैं रोक दिया हूं क्योंकि क्वेश्चन बैंक और टेस्ट, मैंने रिवीजन क्वेश्चन बैंक टेस्ट में एक अलग राउंड में चलूं जिसमें थोड़ा कैलकुलस निकाल लेते हैं, तब ये चलेंगे तो मजा आएगा। क्योंकि मैं देख रहा हूं कि विद्यार्थियों को पढ़ाने के साथ साथ रिवीजन की भी आवश्यकता है। मैं तो सोचा था कि अभी तक जितना पढ़ाया हूं integration से पहले रिवीजन करा दे, लेकिन फिर देखें कि थोड़ा रोकना होगा। कैलकुलस को हम लोग 15-20 दिन में खत्म कर लेते हैं, और तब फिर हम पूरा कैलकुलस को एक बार रिवीजन कराएंगे और ए टू जेड कैलकुलस का क्वेश्चन बन जाएगा। क्योंकि कई विद्यार्थी डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन बनाते हैं और उधर डिफरेंशियल इक्वेशन का, तो डिफरेंशियल और डिफरेंशियल इक्वेशन ये दोनों में उसको समझ में नहीं आता है कि दोनों में अंतर क्या है। तो इसलिए जानकर मैं डिफरेंशिएशन खत्म किया हूं, अब integration आगे चीजें चलेगा। आगे वो टीचर को समझने और समझाने वाला बात है, जब आप पढ़ेंगे तो मैं समझा दूंगा कि आप कैसे चलेंगे। तो एक बार रिवीजन फिर मैं पूरा कराऊंगा, जब पूरा integration कैलकुलस खत्म हो जाएगा, पूरा कैलकुलस का रिवीजन, उसके बाद क्वेश्चन बैंक, ऑब्जेक्टिव, शॉर्ट और लॉन्ग, और तब इतना के बाद फिर हम लोग टेस्ट लेते चल जाएंगे, सब गर्दा मच जाएगा। तो ये चीजें चलनी है। तो आइए 13 मई को आशुतोष सर और उनके प्यारे विद्यार्थी लोग, दोनों लोग मिलकर गर्दा मचाएंगे, और गर्दा मचाएंगे ही नहीं, उसे फील करेंगे, वो अलग अंदाज होगी। ठीक है, तो आप सबको इतना सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अपने सभी विद्यार्थी को ये बोल दीजिएगा, अपने सभी दोस्तों को बोल दीजिएगा, मेरे सब लोग पक्का जो चेला है, मेरा जो फैन है, सबको बोल दीजिएगा कि आशुतोष सर के पास न्योता है 13 तारीख से 5 दिन कम से कम। सब पढ़ो, सब आगे बढ़ो, बेहतर कुछ करो, बड़ा करो। बहुत बहुत धन्यवाद।